moradabad से खबर सामने आ रही है। रफ्तार ने 7 लोगों की जिंदगियां छीन ली। ट्रक और मिनी बस में जोरदार टक्कर हुई। अनियंत्रित होकर ट्रक और कैंटर से मिनी बस टकरा गई। ट्रक चालक सहित बस में सवार लोगों की मौत हो गई है। कुंदरकी थाना क्षेत्र के नानपुर की ये पूरी घटना है। ट्रक चालक सहित बस में सवार लोगों की मौत हो गई। लगभग 7 लोग बताया जा रहा है जिनकी मौत हुई है। और तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहां पर बस बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई है। मिनी बस जाकर टकरा गई। अनियंत्रित होकर ये बस टकराई है। ट्रक और मिनी बस में जोरदार टक्कर हो गई है और बस पूरी तरह क्षतिग्रस्त है। रफ्तार ने दर्जन भर लोगों की जिंदगियां छीन ली हैं। 7 लोगों की मौत हो गई है। मुख्यमंत्री ने जांच के आदेश दे दिए हैं। फिलहाल इस पूरे मामले में जांच पड़ताल की जा रही है।
अभी इसकी जांच की जा रही है और जो प्रथम दृष्टया बताया गया है कि लगभग 8 बजे के आसपास एक डीसीएम था, उसको ओवरटेक करने के चक्कर में एक बस ने साइड मारा और फिर बस सीधे उससे भिड़ गई। एक ट्रक आ रहा था, उससे भी साइड लग गई, वो ट्रक भी पलट गया। सारी चीज़ों की अभी जांच की जा रही है क्योंकि इसमें मृतकों की संख्या लगभग 8 के आसपास है। तो प्रथम प्राथमिक तौर पर हम लोग उनके इलाज में और जो घायल उनके इलाज में लगे हुए हैं।
सर कितने लोगों की मौत हो गई है लगभग?
अभी वेरिफिकेशन किया जा रहा है, लेकिन जो यहाँ से डेड बॉडी मिली है वो 8 की संख्या।
सर हादसे का कारण क्या रहा सर?
अभी तो हम मौके पे हैं, अभी तो जांच की जा रही है। तुरंत आधे घंटे का मामला, रेस्क्यू करना पहला।
रूपक त्यागी हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़ गए हैं ज्यादा बातचीत के लिए। रूपक, क्या जानकारी मिल रही है, कितने लोगों की मौत हुई है, क्या आंकड़ा अभी तक सामने आया है, छानबीन में क्या कुछ निकला है, किसकी गलती थी?
मैं आपको बता दूं, ये पूरा मामला कुंदरकी थाना क्षेत्र के जहां पर तेज रफ्तार मिनी बस ने कैंटर को जोरदार टक्कर मारी है, जिसमें 7 लोगों की गंभीर परिस्थितियों में वहां पे मौत हो गई, दर्दनाक मौत हो गई है। जिसके बाद सूचना पाकर मौके पर पहुंची पुलिस ने वहां पर जो है जाम की स्थिति बन गई थी, उसको खुलवाया और सूचना पाकर मौके पर पहुंचे एसएसपी और डीएम ने फिलहाल जो है इसमें घटना का संज्ञान लेते हुए जांच के आदेश दिए हैं। फिलहाल अभी 7 लोगों की मौत की पुष्टि हो गई है। जो गंभीर रूप से घायल लोग हैं, लगभग 8 से 10 लोग हैं, उनका आईसीयू में जिला अस्पताल में इलाज चल रहा है। फिलहाल घटना के कारणों की जांच की जा रही है। जी अंशिका।
चलिए रूपक, आप नजर बनाए रखिए, आगे भी मैं आपसे अपडेट लेते रहूंगी। ट्रक और मिनी बस में जोरदार टक्कर हो गई। जनतंत्र टीवी पर ये एक्सक्लूसिव तस्वीर आप देख सकते हैं कि आखिर किस तरीके से यह हादसा हुआ।
और इस हादसे में 10 लोगों की मृत्यु की जो इन्फॉर्मेशन है, हम लोग यहाँ मौके पे आ गए थे। 10 लोगों की डेथ हुई है अभी तक। और माननीय मुख्यमंत्री जी ने इस घटना पे बहुत ही ज़्यादा दुख व्यक्त किया है और उन्होंने जो मृतक परिवार हैं, उनके जो मृतक हैं उनके परिजनों के लिए 2 लाख रुपए की आर्थिक सहायता की घोषणा की है और घायलों को 50,000 रुपए की सहायता दिए जाने का निर्देश दिया है। और उन्होंने हम लोगों को ये भी निर्देशित किया है कि आप लोग तत्काल मौके पर बचाव कार्य जो है करें और घायलों का जो है बिल्कुल निःशुल्क और समुचित उपचार किए जाने के निर्देश माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा दिए गए हैं।
सर इंजर्ड कितने अभी हुए हैं?
अभी जो है जो हम लोगों ने जो यहाँ से भेजा है वो 10 लोगों की डेथ हुई है और घायल जो हमारे हैं वो लगभग 10-11 के आसपास घायल अभी जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में गए।
सूचना मिली थी और उसके बाद किस तरह से ऑपरेशन चलाया गया रेस्क्यू?
ये 8:15 बजे सूचना मिल गई थी कि एक accident हुआ है जिसमें काफ़ी लोग घायल हैं और यहाँ पे तुरंत जो ज़िले की रेस्क्यू टीम है, इंक्लूडिंग फायर ऑफिसर से लेकर के आरपीसी के जवानों सबको लगाया गया और लगभग 20 मिनट के अंदर हम लोगों ने सारे लोगों को रेस्क्यू कर लिया था। उसमें।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.